सभी विद्यार्थियों को राम राम। आज बहुत बड़ी खुशखबरी आप सभी के साथ में शेयर करने जा रहा हूं। आज के पेपर में गजट हुआ है कि गणित विषय वाले भी बन सकेंगे आयुर्वेदिक फार्मासिस्ट, कैबिनेट में लग सकती है मोहर। तो आज के पेपर में जो गजट हुआ है वो बातें मैं आपको दिखा रहा हूं। लखनऊ जागरण में निकला है कि प्रदेश में गणित विषय से पढ़ाई करने वाले भी आयुर्वेदिक फार्मासिस्ट बन सकेंगे। इसके लिए आयुर्वेदिक भेषज की सेवा नियमावली में बदलाव होगा। इसे मंगलवार को होने वाली कैबिनेट की बैठक में रखा जाएगा। कैबिनेट की मोहर लगने के बाद गणित विषय से पढ़ाई करने के बाद आयुर्वेद फार्मासिस्ट की डिग्री लेने वाले विभाग में नियुक्ति भी पा सकेंगे। वही कैबिनेट की वित्तीय बैठक 23-24 के पहले अनुपूरक बजट प्रस्ताव का अनुमोदन सहित करीब 2 दर्जन प्रस्तावों पर भी चर्चा हो। आयुर्वेद विभाग में अभी तक आयुर्वेदिक भेषज सेवा नियमावली में लिखा है कि विज्ञान वर्ग से इंटरमीडिएट और भेषजिका में डिप्लोमा करने वाले ही नियुक्ति के योग्य होंगे, जबकि एलोपैथी से डिप्लोमा इन फार्मेसी की योग्यता के लिए सिर्फ इंटरमीडिएट विज्ञान यानी गणित और जीव विज्ञान से इंटरमीडिएट की पढ़ाई करने वाले डिप्लोमा इन फार्मेसी डिग्री ले सकते हैं। डिप्लोमा इन फार्मेसी के तर्ज पर ही कुछ आयुर्वेदिक कॉलेजों ने भी गणित विषय वाले छात्रों को डिप्लोमा इन आयुर्वेदिक की डिग्री दे दी। सेवा नियमावली सिर्फ जीव विज्ञान विषय को रखने के नियम की वजह से आयुर्वेद विभाग में फार्मासिस्ट की नियुक्ति प्रक्रिया ठप हो गई। ऐसे में अब सेवा नियमावली में बदलाव किया जा रहा है। एलोपैथी के फार्मासिस्ट सेवा नियमावली की तरह ही आयुर्वेद में भी गणित व विज्ञान से पढ़ाई करने वाले आयुर्वेदिक फार्मासिस्ट की डिग्री लेने वाले वृत्तीय भर्ती में शामिल हो सकेंगे। यही आज जो है सूचना जो है पेपर के माध्यम से हुई है। आप लोगों की जो आयुर्वेदिक गणित से जो आयुर्वेद डिग्री लिए थे बच्चे फार्मासिस्ट, वो भी उनकी जो भी फाइल आज पास हो जाएगी। तो आप लोग मान के ये चलिए कि आप लोगों की वैकेंसी ज़्यादा से ज़्यादा जनवरी तक आप लोगों को जो है आप लोगों का फॉर्म देखने को मिल जाएगा। तो जो लोग हमारे साथ जुड़े हुए हैं, चैनल पे तैयारी कर रहे हैं, वो लोग तैयारी कर लें, और जो लोग पेड बैच लेना चाहते हैं वो पेड बैच भी लेके जो है अपनी तैयारी सुनिश्चित कर सकते हैं। तो इसी के साथ मैं मिलता हूं पुनः एक अच्छे टॉपिक के साथ। तभी के लिए धन्यवाद।